Hello everyone, good afternoon, welcome back to Parcham. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Ancient History का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Vedic period या फिर Vedic Age. ठीक है, तो जहां पर हम सारे वन लाइनर जो कि प्रीलिम्स और मेंस दोनों के हिसाब से इंपॉर्टेंट होंगे, यकीन मानिए आज का सेशन आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ्रूटफुल होने वाला है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं Vedic Age के बारे में, वैदिक पीरियड्स। तो वैदिक जो पीरियड था उसकी शुरुआत आर्यंस के द्वारा की गई थी, या उनको आर्य पीरियड भी बोला जाता है, आर्यंस बोला जाता है। तो बेसिकली आर्यन वर्ड है क्या? तो आर्यन जो वर्ड है वो संस्कृत लैंग्वेज का वर्ड है, जिसका मीनिंग क्या होता है? नोबल, मतलब उत्कृष्ट, महान। तो आर्यन को क्या कहा जाता है? नोबल कहा जाता है। तो वो लोग अपने आप को महान समझते थे और जो लोग हमारे भारत में पहले से रह रहे थे उस रीजन में, उन लोगों से उन्होंने लड़ाई की और उन लोगों को दस्यु कहा, दास कहा, ठीक है ना। तो हमेशा ये भी लड़ाई आपको देखने को मिलेगी। इनकी जो लैंग्वेज थी वो संस्कृत थी, साथ ही साथ इंडो यूरोपियन लैंग्वेज को वो यूज करते थे फॉर देयर कम्युनिकेशन। वैदिक जो एरा है उसके हमको एविडेंस मिलते हैं, उन्होंने जो भी लिखा है, वेद लिखे, उपनिषद लिखे, पुराण लिखे, उनको हम सभी लोगों ने पढ़ा है और ट्रांसलेट भी किया है, ठीक है। मतलब एविडेंस भी है और उनको पढ़ा भी जा चुका है वैदिक पीरियड, ठीक है। बेसिकली जैसे कि हमने हड़प्पा सिविलाइजेशन में बात की थी, हमने इंडस वैली सिविलाइजेशन में बात की थी कि बहुत ही ज़्यादा अर्बन एरिया था, नगरीय सभ्यता थी, अच्छे घर थे, पक्की ईंटों के मकान थे, लेकिन यहाँ पे जो आर्यंस थे, जो Vedic Age था वो रूरल था, ग्रामीण था, गांव में ये लोग रहते थे और सेमी नोमेडिक लाइफ, मतलब नोमेडिक क्या होता है, जो एक जगह से दूसरी जगह खाना बदोश, एक जगह से दूसरी जगह खाने की तलाश में जो घूमते रहते हैं, तो सेमी नोमेडिक लाइफ थी इनकी और एक रूरल एरिया में ये लोग रहते थे, ठीक है। और बहुत सारे मतों का मानना है, बहुत सारे हिस्टोरियन का ये बात मानना है कि ये लोग खैबर पास से भारत में एंट्री करते हैं। हालांकि जो आर्यन है, अगर यहाँ पे इस रीजन में बात करें, इंडो यूरोपियन, अ, जो कि आर्यन है, बोला जाता है अलग-अलग थ्योरी है कि ये लोग कहाँ से आए थे। सबसे ज़्यादा जिस थ्योरी को हम फॉलो करते हैं वो मैक्स मूलर का थ्योरी है। मैक्स मूलर कहते हैं कि ये जो इंडो आर्यंस थे या इंडो यूरोपियंस थे, ये सेंट्रल एशिया से भारत में आए थे, खैबर पास से ये भारत आए थे। हम इसी थ्योरी को मानते हैं, इसी थ्योरी को पढ़ते हैं, एग्जाम में भी यही पूछा जाता है। आगे बात कर लेते हैं यूरोपियन कंट्री से, तो सर विलियम जोन्स का कहना है कि यूरोप से आए थे ये लोग। अगली बात कर लेते हैं बाल गंगाधर तिलक की, तो उनका कहना है कि साउथ पोल के आसपास के रीजन से ये लोग आए थे। और स्वामी दयानंद सरस्वती का कहना है कि तिब्बत के रीजन से जो है वो आर्यन भारत में एंट्री करते हैं। तो सभी हिस्टोरियन का अपना अपना मत है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा, अ, you know, अ, माना जाता है पूरे सब कहीं पर, तो वो है प्रोफेसर मैक्स मूलर का कि वो सेंट्रल एशिया से भारत में आए थे, खैबर पास से होते हुए आर्यंस भारत में आए थे। और आर्यन का मतलब होता है नोबल, उत्कृष्ट या महान व्यक्ति। इनकी जो लैंग्वेज थी वो संस्कृत थी और कम्युनिकेशन के लिए, ठीक है। इतनी चीजें हमको समझ में आ चुकी हैं। अगली बात कर लेते हैं, हमने इस पूरे Vedic Age को, Vedic era को पढ़ने के लिए दो पार्ट्स में डिवाइड किया। एक तो अर्ली वैदिक होता है और एक होता है लेटर वैदिक।
तो जो Vedic Era है या ऋग्वैदिक एरा जिसे बोलते हैं, क्योंकि Vedic Era में जिस ग्रंथ को लिखा गया था वो ऋग्वेद था, इसलिए इसको ऋग्वैदिक पीरियड भी कहा जाता है। तो 1500 से लेकर 1000 बीसी के आसपास का जो समय है वो ऋग्वैदिक पीरियड या अर्ली Vedic period कहलाता है। और इसके बाद मतलब 1000 से लेकर 600 के आसपास का समय जो है वो लेटर Vedic period कहलाता है, जिसमें यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद को लिखा गया था। तो अर्ली Vedic period में वैदिक ऋग्वेद को लिखा गया और लेटर Vedic period में जो है वो सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद को लिखा गया था। ये चीजें क्लियर है। मतलब आपको एविडेंस कहाँ से मिलते हैं या साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं, तो आप कहेंगे वैदिक कल्चर के साक्ष्य हमको ऋग्वेद से मिलते हैं और लेटर Vedic period के साक्ष्य जो है हमको उपनिषद से, इसके अलावा अथर्ववेद, सामवेद और यजुर्वेद से मिलते हैं। बड़ा सिंपल हो गया, ठीक है। देख लेते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा लिटरेचर सोर्सेज कैसे आप समझेंगे कि ये Vedic period है, Vedic period के लोगों की social, economic है ना कंडीशन क्या थी, किन किन गॉड या गॉडेस को वो पूजा करते थे, किस तरीके से वो रहते थे, वीमेंस की कंडीशन कैसी थी, कहीं ना कहीं से तो हमको पता चलना चाहिए। तो बिल्कुल उसके लिए जो लिटरेचर के सोर्सेज है हमारे पास Vedic period को स्टडी करने के लिए वो ऋग्वेद है। ऋग्वेद के साथ साथ जो ईरानियन लैंग्वेज में जेंद अवेस्ता है वहां से भी हमको Vedic period के एविडेंस या साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे ऋग्वेद में आपको 10 मंडल मिलेंगे, जिसमें से पहला और लास्ट मंडल जो है वो सबसे नया है, बाद में जोड़ा गया था, और उसके बीच के जो सारे मंडल है 2 से लेकर 7 तक जो है वो ओल्डेस्ट मंडल माने जाते हैं। इस पूरे 10 मंडल में आपको 1028 सूक्त या हम्स मिलेंगे, जिसमें आपको ये जो पूरा ऋग्वेद के 10 मंडल है इसमें आपको विश्वामित्र का नाम, अत्रि का नाम, वशिष्ठ का नाम, उसके बाद भारद्वाज का नाम, इन सभी का नाम मिलता है जिन्होंने इन ग्रंथों को संकलित करने का काम या रिटर्न करने का काम लिखा। साथ ही साथ कुछ विमेन स्कॉलर का नाम भी देखने को मिलता है। इन मंत्रों में कुछ महिलाओं के नाम को भी देखा गया है, जैसे कि लोपामुद्रा है, घोष है, कछावृत्ति है, तो इन लोगों का नाम भी जो है वो देखने को मिला है। ऐसा माना जाता है विद्वानों के अकॉर्डिंग कि जो ऋग्वेद लिखा गया था वो पंजाब के रीजन में लिखा गया था, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं, जो ब्राह्मण इन ऋग्वेद को पढ़ते, क्योंकि ऋग्वेद की लैंग्वेज क्या है, संस्कृत है, नॉर्मली उसे पढ़ा नहीं जा सकता, समझा नहीं जा सकता, तो जो लोग इसका पाठ करते थे, ऋग्वेद को जो पढ़ते थे ब्राह्मण, उनको होत्र कहा जाता था। जब यज्ञ वगैरह होते थे तो ब्राह्मण को बुलाया जाता था, वो ऋग्वेद के मंत्रों को बोलते थे, तो ऐसे ब्राह्मण को हम होत्र कहते थे। अच्छा, आप लोग ने एक बहुत ही अच्छा वाक्य सुना होगा, अस्तो मा सदगमय तमसो मा ज्योतिर्गमय, तो ये भी आपको ऋग्वेद से लिया गया है। और ऋग्वेद का जो उपवेद है उसका नाम है आयुर्वेद, जहां से आपको मेडिसिन की इंफॉर्मेशन मिलती है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट मंडल के बारे में भी हमको जान लेना चाहिए, जैसे कि मंडल नंबर 9। मंडल नंबर 9 जो है वो सोम, जो सोम भगवान थे या सोम रस जिसे बोलता है, अल्कोहल बोला जा सकता है, उसको डेडिकेटेड है मंडल नंबर 9। मंडल नंबर 1 जो है वो इंद्र और अग्नि को डेडिकेटेड है, क्योंकि Vedic period में सबसे ज्यादा जो, अ, पूजा करने वाले द-, भगवान थे या देवता थे वो इंद्र थे। तो इंद्र, अग्नि, वरुण, सूर्य, मुत-, अ, मित्र, रुद्र, इन सबको डेडिकेट किया गया है मंडल 1 में। ठीक है, मंडल 10 की बात कर लेते हैं तो मंडल 10 में जो नदियां होती हैं, जो रिवर्स होती हैं, तो नदियों की स्तुति है। गंगा नदी का वर-, अ, जिक्र एक बार होता है, यमुना नदी का जिक्र 3 बार होता है। सबसे ज्यादा जो पवित्र नदी मानी जाती है वो सरस्वती को माना जाता है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमको मंडल 10 से मिलती है। तो नदियों के बारे में इंफॉर्मेशन हमको मंडल 10 से मिलती है। लगभग 25 रिवर्स की चर्चा जो है वो की गई है ऋग्वेद में। ठीक है, गायत्री मंत्र जो कि हमें थर्ड मंडल से ऋग्वेद को मिलता है, जो कि सावित्री को डेडिकेटेड है। इसमें 62 हम्स है, मतलब 62 सूत्र है, और महर्षि विश्वामित्र ने जो है वो गायत्री मंत्र को लिखा है या कंपोज किया है। तो गायत्री मंत्र हमको कहाँ से मिलता है? थर्ड मंडल से, अ, ऋग्वेद के हमको इसकी इंफॉर्मेशन मिलती है। तो ये तो आपको इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिल रही है? ऋग्वेद से, जो कि आपका लिटरेचर सोर्सेज है, जिनको आपने पढ़ा है, अंडरस्टैंड किया है और समझा है कि कौन सी नदियां हैं या फिर कौन से देवताओं की पूजा कर रहे हैं। यहाँ पे वीमेन्स की जिक्र है, मतलब स्थितियों, अ, जो फीमेल्स हैं उनकी कंडीशन भी अच्छी है। तो ये सारी चीज़ें आपको ऋग्वेद से समझ में आई। अब कुछ आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज भी हमको मिलते हैं जिनको इंस्क्रिप्शन या शिलालेख के नाम से जाना जाता है। तो कुछ हमको शिलालेख ऐसे मिलते हैं जिससे भी हमको Vedic period के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी मिलती है, जैसे कि काशी इंक्रिप्शन जो कि 1600 कस्सी इंक्रिप्शन जो है वो 1600 बीसी में इसको पाया गया था। इसमें बताया गया है कि जो ईरानी आर्यंस थे वो किस तरीके से भारत आए, मतलब ईरान से भी कुछ आर्यंस जो थे वो भारत आए थे मिडिल ईस्ट के अलावा। अगली बात यहाँ पे करते हैं बोगस कोई जो इंस्क्रिप्शन है 1400 बीसी का, इसमें इंद्र, वरुण, मित्र, इन सभी डेटी जो है, इन सभी देवताओं का जिक्र जो है वो मिलता है। ठीक है, तो आइए अब हम थोड़ी सी बात करना शुरू करते हैं ऋग्वेद के बारे में, सॉरी आपके, अम, Vedic period के बारे में। आपको इतनी इन्फॉर्मेशन पता चली होगी कि Vedic era क्या होता है, वैदिक लोग कौन थे, है ना। अब इनका एरिया देखते हैं कि, कि कितने एरिया में भारत में ये लोग फैले हुए थे। बेसिकली जो आर्यंस थे वो जहाँ रहते थे उसको सप्त संधव प्रदेश कहा जाता था। सप्त संधव मतलब सात नदियां, सेवन रिवर का कॉम्बिनेशन जो है वो सप्त संधव प्रदेश कहलाता था, जहां पे आर्यंस रहा करते थे। इंडस, इंडस की पांच ट्रिब्यूटरी, झेलम, रावी, सतलज, व्यास, ठीक है, इसके अलावा सरस्वती। तो ये सेवन रिवर्स मिलके क्या कहलाता था? सप्त संधव प्रदेश कहलाता था।
ठीक है, अब यहाँ पे जो सतलज रिवर बह रही है तिब्बत से आकर इस तरीके से, और यमुना रिवर, तो सतलज रिवर और यमुना रिवर के बीच का जो एरिया है उसको दोआब बोलोगे। और इस दोआब, ये बेसिकली जो है इनका सेंटर था, centre of the Rigvedic civilization. तो सेंटर क्या था, सतलज से यमुना के बीच का जो रीजन था दोआब रीजन, क्योंकि दोआब रीजन बहुत फर्टाइल होता है, आप एग्रीकल्चर फार्मिंग अच्छे से कर सकते हो, तो ये जो है वो मेन सेंटर हुआ करता था ऋग्वैदिक पीरियड में। ठीक है, और इस पूरे एरिया को ब्रह्मवर्त के नाम से जाना जाता था। तो ब्रह्मवर्त किसे कहते हैं, तो आप बोलेंगे कि यमुना और सतलज रिवर्स के बीच जो दोआब का रीजन है उसको ब्रह्मवर्त कहा जाता था, और यही centre of the Rigvedic civilization माना जाता है। इसके अलावा ऊपर बात करते हैं हिमालय की और नीचे बात करते हैं विंध्यन रेंज की, विंध्याचल प्रदेश। तो हिमालय से लेके विंध्याचल प्रदेश पे जब इन्होंने पूरा इस रीजन में कब्जा कर लिया, क्योंकि विंध्याचल कहाँ आता है, मध्य प्रदेश में आ जाता है, मतलब आप बिल्कुल सेंट्रल इंडिया तक पहुंच चुके हो, तो इस पूरे एरिया को मध्य देश के नाम से जाना जाता था। तो जब और आर्यंस ने ऑक्यूपाई कर लिया था हिमालय से लेके विंध्याचल तक का रीजन, तो इस पूरे एरिया को मध्य देश के नाम से जाना गया। ठीक है, और जब पूरे नॉर्थ इंडिया में लोग एक्सपांड हो गए, पूरे नॉर्थ इंडिया में रहने लगे, तो इस पूरे रीजन को आर्यवर्त कहा जाने लगा। तो ब्रह्मवर्त और आर्यवर्त में आपको डिफरेंस समझ में आया होगा, रहते तो आर्यंस ही थे वहां पे। ठीक है, चलो, तो ये आप इस रीजन को यहाँ पे देख सकते हो, खैबर पास से किस तरीके से इंडो आर्यन भारत में एंटर करते हैं और धीरे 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 पहले दोआब रीजन में थे ये लोग, ब्रह्मवर्त का रीजन, फिर धीरे धीरे विंध्याचल के रीजन तक आ गए, जिसको आपने यहाँ पे मध्य प्रदेश या मध्य देश कह दिया। उसके बाद पूरे नॉर्थ इंडिया में ये लोग फैल गए, जिसको आर्यवर्त नाम आपने दिया। तो आप देख सकते हैं eastern range of the Rigvedic Aryan extended to Himalaya and Tibet, ठीक है ना। उसके अलावा तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान और अरावली रेंज तक जो है वो पूरे आपको आर्यंस फैले हुए दिख जाएंगे। ठीक, चलो अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ और बातें कि क्या इन्फॉर्मेशन हमको ऋग्वेद से मिलती है अबाउट द Vedic period. तो यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन मिलती है कि सिंधु रिवर जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर थी, क्योंकि जो पहली सिविलाइजेशन हमको मिली थी इंडस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरी के पास ही मिली थी। तो सिंधु नदी जो है वो ऋग्वैदिक पीरियड की सबसे इंपॉर्टेंट नदी मानी जाती है। और ऋग्वेद में ट्वेंटी फाइव रिवर्स की चर्चा की गई है। गंगा का जिक्र एक बार है, यमुना का जिक्र तीन बार है, और सबसे ज़्यादा जो सबसे पवित्र नदी मानी जाती है वो सरस्वती को माना जाता है। सरस्वती को जो है वो मदर्स ऑफ रिवर माना जाता है, नदियों की माता माना जाता है। नदी तमा, मातो तमा जैसे वर्ड्स जो है वो सरस्वती रिवर के लिए यूज किए गए हैं। साथ ही साथ ऋग्वेद में हिमालय की एक पीक मुजवंत का जिक्र भी मिलता है। तो हिमालय की पीक का जिक्र भी ऋग्वेद में देखने को मिलता है।
अब यहाँ पे नदियों से क्वेश्चन तो डेफिनेटली एग्जाम में बनते हैं, क्योंकि सारी जो बड़ी सिविलाइजेशन थी वो नदियों के आसपास देखी गई। जैसे इजिप्ट में नाइल रिवर थी, इंडस वैली सिविलाइजेशन में इंडस रिवर थी, मेसोपोटामिया में दजला फरात रिवर थी, और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं चाइना में तो येलो रिवर थी। तो इन्हीं रिवर्स के का-, के आसपास तो ये जो एंशिएंट कल्चर थे वो डेवलप हुए थे, एंशिएंट लोग रहा करते थे। तो यहाँ पे हमें ऋग्वेद में जो नदियां हैं और क्या उनके नाम वहां पर लिखे हैं एंशिएंट नेम, उनके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। मैच द कॉलम में या डायरेक्ट क्वेश्चन फ्रेम होता है एग्जाम में। इंडस रिवर को सिंधु बोलते थे, तो आज भी हम इसको सिंधु बोलते हैं। सिंधु से हिंदू हो गया, हिंदू से हिंदुस्तान हो गया। झेलम रिवर को वितास्ता के नाम से जाना जाता है। चिनाब, चिनाब को अस्कीनी और चंद्रभागा कहते हैं, तो आज भी चिनाब को चंद्रभागा के नाम से भी जाना जाता है। रावी रिवर, इसको इंपॉर्टेंट लिखेंगे, रावी रिवर को पर्युषनी रिवर कहा जाता है। अभी हम बैटल ऑफ टेन क्लेन बात करेंगे, दसराग युद्ध के बारे में बात करेंगे, तो वो रावी रिवर के किनारे ही होती है। व्यास को बिपाशा कहा जाता है, सतलज को सुताद्री कहा जाता है, ब्रह्मपुत्र को आज भी हम दिहांग और तिब्बत में सांगपो कहते हैं। ठीक है, कृष्ण को कृष्णवर्णी कहा जाता है, नर्मदा को नर्मदे कहा जाता है। इसके अलावा लूनी, लूनी नदी जो कि राजस्थान की गंगा मानी जाती है, उसको लवनावती के नाम से जाना जाता था। वेत्रा, बेतवा को बेत्रावती कहा जाता था, चिनाब को चमरावती कहा जाता था। गंडक, ये इंपॉर्टेंट है, गंडक को सदा नीरा रिवर कहा जाता था ऋग्वेद में, एंशिएंट टाइम में। कोसी, कोसी को कौशिका बोला जाता था, घग्गर को कर्नाली बोला जाता था। तो यहाँ पे कुछ रिवर और उनके एंशिएंट नेम है, तो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। ये इतनी जो रिवर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है एग्जाम में और बना हुआ भी है। ठीक है, तो आइए अब हम Vedic period में घुस जाते हैं। तो इसका आपको पीडीएफ अगर चाहिए तो Parcham की website पे विजिट करके ले लेना। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को यहाँ पे कवर किया और मेंस का भी बहुत अच्छा आंसर लिख सकते हैं कि Vedic period की सामाजिक आर्थिक स्थिति का वर्णन कीजिए, social और economic status Vedic era का एक्सप्लेन कीजिए, तो यहाँ से आप बहुत अच्छा आंसर लिख सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं social status की। जैसे कि हड़प्पा सिविलाइजेशन में जो लीडर होती थी या फिर घर की जो हेड होती थी वो मदर होती थी, लेकिन ऋग्वेद पीरियड में सोसाइटी थोड़ी सी चेंज होने लगी। ठीक है ना, सोसाइटी जो है अब वो पैट्रियार्कल हो गया, मतलब पितृसत्तात्मक समाज हो गया। पावरफुल कौन हो गए? फादर हो गए। मतलब पुरुषों की स्थिति जो है, मेल की कंडीशन पावरफुल होने लगी थी, लेकिन यहाँ पे वीमेन्स की कंडीशन भी अच्छी थी। ठीक है, यहाँ पे जो फैमिली, सबसे छोटी यूनिट जो है किसी भी क्लेन की सबसे छोटी यूनिट जो है वो फैमिली होती थी। फैमिली को कुल कहा जाता था, जिसके हाथ फा, हेड फादर होते थे, और हेड को कुलप कहा जाता था। तो सबसे छोटा यूनिट फैमिली, ठीक है, फैमिली के हेड फादर जिनको हम कुलप कहा कहते थे, तो कुलप, कुल का हेड कुलप, ठीक है। इसके अलावा उस समय जो कल्चर था वो ज्वाइंट फैमिली का था, मतलब ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर, है ना, सभी लोग जो है वो साथ में रहा करते थे और सभी लोगों को जो है वो नेप्त्री कहा जाता था। तो ज्वाइंट फैमिली का कल्चर जो है वो Vedic period में हमको देखने को मिलेगा। इसके अलावा वर्ण व्यवस्था तो पहले से ही थी, ऋग्वेद में भी आपको वर्ण व्यवस्था के बारे में देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो हमारी जो कास्ट थी वो फोर क्लास में डिवाइड थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। लेकिन इनको ये जन्म के आधार पर कास्ट नहीं मिला था, ये लोग जो काम करते थे उस हिसाब से इनकी कास्ट डिसाइड थी। अगर कोई लेबर है तो उसको शूद्र बोल देते थे, अगर कोई व्यक्ति मर्चेंट है, ट्रेडर है, एग्रीकल्चर का काम करता है तो उसको वैश्य बोलते थे। अगर राजा, राजा जो है, क्योंकि राजा का काम होता था युद्ध लड़ना, जो वॉरियर्स होते थे वो क्षत्रिय कहलाते थे, जो प्रीस्ट होते थे, टीचर्स होते थे, यज्ञ करवाते थे, हवन पूजा पाठ करते थे, उनको ब्राह्मण कहते थे। तो इनके काम के अकॉर्डिंग इनको वर्ण दिया गया था। लेकिन आगे चलते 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 ये जन्म के आधार पे हो गया कि ब्राह्मण के घर में कोई किसी का जन्म होता है तो वो ब्राह्मण है और शूद्र के जन्म, घर में किसी का जन्म होता है तो वो शूद्र है। आज के समय यही कास्ट सिस्टम फॉलो होता है, लेकिन पहले आप देखिए Vedic period कितना अच्छा था, आपके काम के अकॉर्डिंग आपको वहां पे कास्ट दी जाती थी, ठीक है। अब यहाँ पे आपका जो ऋग्वेद का टेंथ नंबर का मंडल है उसमें आपको ये वर्ण, चारों वर्ण के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। उसमें लिखा हुआ है कि ब्राह्मण जो होते हैं वो ब्रह्मा के हेड से जनरेट हुए हैं, क्षत्रिय जो हैं वो ब्रह्मा की बाहों से जनरेट हुए हैं, वैश्य जो है वो उनकी थाइस से और शूद्र जो है उनके पैरों से जन्म हुए हैं। ऐसा बोला गया है ऋग्वेद के टेंथ नंबर के मंडल में, ठीक है। अब वीमेन्स की कंडीशन पे भी ध्यान देते हैं कि वीमेन्स जो है वो मेल्स के साथ अपने हस्बैंड के साथ पार्टिसिपेट करती थी, यज्ञ वगैरह के काम किया करती थी, चाइल्ड मैरिज नहीं थी, सती सिस्टम देखने को नहीं मिलता, विडो मैरिज अलाउ थी, इंटरकास्ट मैरिज बिल्कुल अलाउ थी। तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमको यहाँ पर मिलती है। यहाँ पे डाउरी, जो दहेज सिस्टम है ना, उसका कोई प्रचलन नहीं है, लेकिन जब किसी आ, शादी होती थी तो जो फीमेल होती थी उसके साथ जो गिफ्ट दिए जाते थे उनको दहेज नहीं बोला गया है, उनको बहुतु बोला गया है। तो बहुतु क्या है? जो कि उपहार या गिफ्ट दिए जाते थे मैरिज में, उनको बहुतु बोला है, लेकिन डाउरी सिस्टम यहाँ पे प्रेजेंट नहीं थी। एजुकेशन ओपन थी, गर्ल्स को भी राइट्स थे कि वो पढ़ सकती हैं, एजुकेट हो सकती है, और कई सारी ऐसी स्कॉलर के नाम हमको ऋग्वेद में देखने को मिलते हैं, जैसे कि लोपामुद्रा का नाम बहुत ही फेमस है, ठीक है। तो ये कुछ स्कॉलर हैं जिनके नाम भी हमको ऋग्वेद में देखने को मिलते हैं कि एजुकेशन जो है वो गर्ल्स के लिए ओपन थी, मतलब महिलाओं की कंडीशन बहुत अच्छी थी। और जो फीमेल या जो गर्ल कभी शादी नहीं करती थी, remain unmarried for a life, उनको अमाजू कहा जाता था। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, अमाजू उनको कहा जाता था, ठीक है। ऋग्वेद पीरियड में जो लोग थे वो वेजिटेरियन भी थे और नॉन वेजिटेरियन भी थे। बेसिकली हस्बेंड्री मतलब डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल पे ही डिपेंड करते थे और सेकेंडरी वर्क इनका जो था वो एग्रीकल्चर था। बेसिकली ये लोग जो क्लॉथ्स पहनते थे वो कॉटन, वूल और लेदर के देख मिलते थे, ठीक है।
अब यहाँ पे अगर हम मैरिज सिस्टम की बात कर लेते हैं तो आर्य समाज में दो प्रकार के मैरिज सिस्टम अलाउ थे। एक होता था अनुलोम विवाह और एक होता था प्रतिलोम विवाह। अनुलोम विवाह मतलब जो मैन है वो हायर कास्ट का है और जो फीमेल है वो लोअर कास्ट की, तो ऐसी कोई शादी होती थी तो उसको अनुलोम विवाह कहते थे। लेकिन अगर फीमेल की कास्ट ऊपर है और मेल की कास्ट नीचे है, लोअर वर्ण का है मेल, तो इसको प्रतिलोम मैरिज कहा जाता था। तो इस तरीके से दो मैरिज के सिस्टम जो है वो आपको आर्य समाज में देखने को मिलेंगे। तो ये तो economic कंडीशन मैंने आप, सॉरी, ये जो social कंडीशन थी वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी ऋग्वैदिक पीरियड की। अब हम बात कर लेते हैं political सिचुएशन कैसी थी, कैसे ये लोग रहते थे, कैसे राजा को सिलेक्ट किया जाता था, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो सबसे पहली बात, ये लोग ट्राइबल सिस्टम को फॉलो करते थे, कबीलियाई सिस्टम को फॉलो करते थे, छोटे छोटे कबीले में ये जो है लो, लोग रहा करते थे, ठीक है। और उस एक कबीले का जो हेड होता था वो राजा कहलाता था, जिसको गोप कहते थे। क्या कहते थे उसको? गोप। तो कैसे रहते थे ये? कबीले सिस्टम में रहते थे, ट्राइबल सिस्टम था इनके पास। छोटे छोटे जो कबीले थे उसका एक राजा होता था, राजा को गोप कहा जाता था। अब यहाँ पे आर, आर्यंस जो हैं उनको पंचजन भी कहा जाता है, क्योंकि जब हम ऋग्वेद को उठाते हैं तो हमें पांच कबीलों की चर्चा देखने को मिलती है, जो उस समय के हो सकता है सबसे पावरफुल कबीले रहे होंगे। तो फाइव क्लेन्स के बारे में हमको इन्फॉर्मेशन मिलती है, जैसे कि अनु, द्रुहु, पुरु, तुर्वशु, यदु। तो इन क्लेन्स के बारे में हमको इन्फॉर्मेशन भी ऋग्वेद से मिलती है, इसलिए आर्यन को हम पंचजन के नाम से भी जानते थे। तो अब देख लेते कैसे काम होता था। जैसे कि एक फैमिली है, सबसे छोटी क्या होती है? फैमिली। फैमिली को कहेंगे कुल, और कुल का जो हेड होगा वो कुलुप कहलाएगा या गृहपति कहलाएगा। छोटे छोटे जो फैमिलीज है, परिवार है, उनको इकट्ठा कर दो तो क्या बन जाएगा? एक ग्राम बन जाएगा। तो ग्राम का जो हेड है वो ग्रामणी कहलाएगा। अब छोटे छोटे ग्राम्स को भी आपस में मर्ज कर दो तो क्या बन जाएगा? विश बन जाएगा, और विश का जो हेड है वो विशपति कहलाएगा, और विश को अगर मिला दो तो जन बन जाता है, जिसका हेड जनपति कहलाता है। तो सबसे छोटी यूनिट कुल, कुल के बाद ग्राम, ग्राम के बाद विश और विश के बाद जन। तो छोटे छोटे परिवार कुल है, छोटा सा परिवार कुल है, छोटे छोटे परिवारों को मिला दो तो ग्राम है, छोटे छोटे गांवों को मिला दो तो विश, और बड़े छोटे छोटे विश को मिला दो तो जन बन जाता है। जैसे कि अगर हम बात करें तो आज भी हमारा छोटा सा परिवार है, ऐसे दस बारह परिवार इकट्ठे हो जाते हैं तो गांव बन जाता है। छोटे छोटे गांव को कर दो तो आपका डिस्ट्रिक्ट बन जाता है, और छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट्स को इकट्ठा कर दो तो एक स्टेट बन जाता है। यही तो पॉलिसी आज भी है, वही ऋग्वेद में भी थी। क्लियर हो गया? ये हो गया आपका कुलुप, ये हो गया ग्रामणी, ये विश्वपति और ये हो गया आपका जनपति। ठीक, इनके हेड्स भी मैंने डिस्कस कर दिए। चलो, वीमेन्स भी जो थी वो पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करती थी, ऐसा जिक्र हमको मिलता है। सभा और समिति में इनको भी इलेक्ट होने का था और सभा और समिति में ये लोग भी पार्टिसिपेट करते थे। अब सभा और समिति जो है वो राजा की बहुत इंपॉर्टेंट संस्थाएं या इंस्टीट्यूट माने जाते हैं।
सभा में जो एलाइट पर्सन या स्कॉलर पर्सन रहते थे, रिच पर्सन यहाँ पे रहते थे, जो कि सलाह मशवरा देने का काम, सजेशन देने का काम राजा को करते थे। समिति जो होती थी वो जनरल पब्लिक की होती थी, वो समिति डिसाइड करती थी कि राजा को बिठाना है गद्दी पे नहीं, कि राजा को गद्दी पे हटाना है कि नहीं, उसको अपॉइंट करना, उसको कंट्रोल करना, ये सभी काम जो है वो समिति के होते थे। तो सभा और समिति दो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट एडवाइजरी बॉडी थी टू द किंग, और इनका जिक्र भी आपको किसमें मिलेगा, Vedic period में देखने को मिलेगा। अब जो जमीन होती थी, अब राजा का काम रूल करना नहीं है, राजा का काम है कोई भी बाहर का व्यक्ति अगर हम पे हमला करता है तो हमें अपने क्लेन को प्रोटेक्ट करना है, इसलिए तो राजा जो है वो वॉरियर है और उसको क्षत्रिय कहा गया है, ठीक है ना। तो राजा किसी जमीन का ओनर नहीं होता था, जमीन का ओनर जो है वो नॉर्मल जनता ही हुआ करती थी। राजा का काम था केवल बाहरी आक्रमण से अपने क्लेन को प्रोटेक्ट करना। अब देखो जैसे कि मैं राजा हूँ और अपने क्लेन को मुझे बचाना है तो उसके लिए मुझे ट्रूप्स भी लगेंगी, काफ़ी सारी तैयारी भी लगेगी, पैसा भी लगेगा, ऑब्वियसली लगेगा। इसलिए यहाँ पे एक टैक्स चलता था जिसका नाम है बलि टैक्स। तो बलि टैक्स जो है वो राजा को दिया जाता था जिससे वो हमारे क्लेन को प्रोटेक्ट करे, अपनी इच्छा से दिया जाता था। ऐसा नहीं कि दस परसेंट देना है, बीस परसेंट देना है अपनी इनकम का, नो, आपको जितनी इच्छा है एज अ टैक्स, बलि टैक्स आप राजा को दोगे और राजा आपको प्रोटेक्ट करेगा। तो ये सिस्टम भी चलता था। अब आपको ऋग्वेद में जो है वो बैटल ऑफ टेन किंग्स भी देखने को मिलता है, जिसको हम दस राग युद्ध के नाम से भी जानते हैं। बेसिकली एक तरफ थे, एक तरफ थे भरत किंग के, भरत क्लेन के राजा सुदास, एक तरफ कौन थे, भरत क्लेन के राजा थे सुदास, और दूसरी तरफ जो थे वो दस अलग क्लेन थे जिनमें आर्यस भी थे और नॉन आर्यन ट्राइब्स भी थी, जैसे कि पुरु, यदु, अनु, है ना, ये सभी क्लेन्स थे एक तरफ। और इनको लीड कौन कर रहा था, इनको लीड कर रहे थे विश्वामित्र। तो इन लोगों के बीच में ये लड़ाई होती है जिसको हम बैटल ऑफ टेन क्लेन या दस राग युद्ध के नाम से जानते हैं, जिसमें भरत क्लेन के जो किंग हैं सुदास, ये जीत जाते हैं और इसका जिक्र आपको ऋग्वेद के सेवंथ नंबर के मंडल में मिल जाएगा, ठीक है। और ये कहाँ पर हो रही है पूरी बैटल, ये परुष्णी रिवर जिसको हम रावी रिवर के नाम से जानते हैं उसके किनारे ये बैटल को लड़ा जा रहा है। इसको दस राग युद्ध कहते हैं। तो दस राजाओं के साथ युद्ध हुआ इसलिए इसको दस राग युद्ध कहा गया। रावी नदी के किनारे हुआ, भरत वंश के राजा सुदास थे और उनकी ही विजय होती है। क्लियर हो गया। अब बात कर लेते हैं कुछ economic कंडीशन के बारे में। तो जैसे कि मैंने कहा कि इनकी इकोनॉमी बेसिकली रूरल एरियाज में रहते थे, सेमी नेमेडिक थे, एक जगह से दूसरी जगह खाने पीने के लिए घूमते रहते थे। एनिमल हस्बेंड्री इनका प्राइमरी कंसर्न था और सेकेंडरी जो था वो एग्रीकल्चर था, खेती किसानी था। ये इनकी जो सबसे पवित्र या सबसे ज़रूरी जो एनिमल मानी जाती थी वो काऊ मानी जाती थी। काऊ को अष्टकर्णी कहा जाता था। काऊ को क्या कहा जाता था? अष्टकर्णी के नाम से जाना जाता था। और मैक्सिमम जो बैटल आर्यंस के समय होती थी वो एनिमल्स को लेकर ही हुआ करती थी, क्योंकि एक पनी नाम का व्यक्ति था जो एनिमल की चोरी कर लेता था। तो मैक्सिमम जो बैटल होती थी वो एनिमल्स के कारण होती थी। और सबसे इंपॉर्टेंट जो एनिमल था वो कौन थी? गाय थी। ठीक है, और यहाँ पर बार्टरिंग सिस्टम भी देखने को आपको मिलेगा। अब काऊ को अघन्या कहा जाता था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करेंगे। काऊ को अघन्या कहा जाता था जो कि अनकिलेबल एनिमल है, मतलब ना मारने योग्य, अघन्या इनको कहा जाता था। अगर कोई व्यक्ति अघन्या को मारता है, काऊ को मारता है, तो उसको जो पनिशमेंट थी वो डेथ तक की पनिशमेंट यहाँ पर देखने को मिलती है। ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पे जो डॉटर होती थी, बेटियां होती थी, उनको दोहिता कहा जाता था, क्योंकि वो गाय का दूध निकालती थी तो इसलिए उनको दोहिता भी कहा जाता था। इसको भी आप देखिएगा। अगली बात करते हैं, horses was a very useful animal of the Arya Samaj. अच्छा, आपको हड़प्पन सिविलाइजेशन में हॉर्सेज नहीं मिलते, ऐसा बोलते हैं कि वो हॉर्सेस के बारे में नहीं जानते, लेकिन कहीं कहीं से हमको एविडेंस देखने को मिले हैं। तो horses was a very useful animal of the Arya Samaj. उसके अलावा cow, bull, buffalo, goat, camel, इनके बारे में भी ये लोग जानते थे। अब यहाँ पे एग्रीकल्चर के एविडेंस भी देखने को मिलते हैं। और ऋग्वेद में जिस फसल का जिक्र है उसका नाम है, जिस ग्रेन को मेंशन किया गया है ऋग्वेद में, उसका नाम है बार्ले, जो या फिर यव नाम से वो है। यव नाम, ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में, ठीक है, यव। अगली बात कर लेते हैं, अब ये लोग सजने संवरने का शौक तो था ही, तो गोल्ड, कॉपर, ब्रोंज इन सब के ऑर्नामेंट्स को भी ये पहनते थे। तो यहाँ पे गोल्ड के लिए एक शब्द आपको ऋग्वेद में मिलता है जिसका नाम है हिरण्य। Hiranya is a word for gold. Cotton का मेंशन कहीं भी ऋग्वेद में नहीं मिलता है। अष्टकर्णी वर्ड जो है वो गाय के लिए यूज किया गया है। इसका मतलब ये लोग नंबर सिस्टम से अवेयर थे, तभी तो अष्ट मतलब होता है आठ, तो नंबर सिस्टम से कहीं ना कहीं अवेयर थे Vedic period के लोग, आर्यंस, ठीक है। इसके अलावा कॉपर और ब्रोंज का जिक्र भी आपको मिलता है कि ये लोग अलॉय बनाना जानते थे, तभी तो इन्होंने ब्रॉन्ज का यूज किया है, ठीक है। तो अयस, अयस एक वर्ड है जो कॉपर और ब्रोंज के लिए जनरली आपको मेंशन हुआ दिखेगा। अब बात कर लेते हैं religious स्टेटस की, इनकी धार्मिक कंडीशन कैसी थी, क्योंकि Vedic period में कर्म कांड, पूजा पाठ बहुत ज्यादा होते थे, ठीक है। तो और जनरली इनके जो सिंबल्स थे गॉड के वो नेचुरल थे, क्योंकि आपको खेती करनी है तो आपको रेन की ज़रूरत है, है ना। तो जनरली जो इनके सिंबल्स थे गॉड के वो नेचुरल फोर्सेस थे, ठीक है। तो इन्होंने अपने गॉड को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया था। गॉड ऑफ द स्काई, सूर्य है, वरुण है, मित्र है, विष्णु है, सविता है।
गॉड ऑफ स्पेस इंद्र है, रुद्र है, मारुत है, वायु है और गॉड ऑफ अर्थ अग्नि, सोमा, पृथ्वी, सरस्वती, इनको गॉड ऑफ अर्थ कहा गया था। तो स्काई, स्पेस और अर्थ तीन तरीके से कैटेगरी थी, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है इंद्र। इंद्र को पुरंदर कहा जाता था और 250 सूत्र जो है वो ऋग्वेद में इंद्र को डेडिकेटेड किए गए। तो सबसे इंपॉर्टेंट इनके जो गॉड थे, देखो रेन के लिए गॉड प्रे करते हुए दिख रहे हैं, तो वो कौन है? इंद्र है। इंद्र को रेन और स्टॉर्म का गॉड माना जाता था। ये वॉर लीडर भी जो है, युद्ध का साथी, युद्ध के लीडर भी इंद्र को माना जाता था। दूसरे इंपॉर्टेंट जो डेटी या देवता मिलते हैं वो अग्नि है। अग्नि को 200 हम्स या 200 सूक्त जो है वो ऋग्वेद में डेडिकेट किए गए हैं। अब अग्नि का काम क्या था? तो अग्नि मैन और गॉड के बीच का जो है प्रतिनिधित्व करते थे, ठीक है ना, रिप्रेजेंटेशन करते थे। इसके अलावा तीसरे नंबर की जो डेटी है वो वरुण है। वरुण के लिए 30 हम्स जो है वो डेडिकेट है ऋग्वेद में, और ये जो है वो जल, जल रिप्रेजेंटेशन करते थे वरुण। इसके अलावा पूषण, पूषण जो है वो गॉड ऑफ एनिमल कहलाते थे, लेकिन जब हम लेटर Vedic period में जाएंगे ना तो पूषण जो है वो शूद्रों के देवता है। मतलब आप कंडीशन देखते जाइएगा कितने खराब होते जाएगी आने वाले समय में हमारी सोसाइटी की। अभी पूषण जो है वो गॉड ऑफ एनिमल है ऋग्वैदिक पीरियड में, लेकिन लेटर Vedic period में जो पूषण है वो शूद्र के देवता हो जाएंगे। रुद्र की चर्चा भी यहाँ पे मिलती है, जो इमोरल कंडक्ट होते हैं और गार्डियन, गार्डियन ऑफ मेडिसिन होते हैं, उनको रुद्र कहा जाता है। रुद्र को कहीं कहीं पे शिवा के नाम से भी बोला गया है, तो रुद्र की चर्चा भी मिलती है। अब कुछ फीमेल गॉडेस की चर्चा भी हमको मिलती है, जैसे कि अदिति और उषा। अदिति जो है वो मदर ऑफ गॉडेस है, ठीक है ना, एविल हार्म सिकनेस से हमको प्रोटेक्ट करती है। उषा जो है वो भोर गॉडेस ऑफ डॉन है, ठीक है, डॉन है, and her name is the mention around 300 times in the Rigveda hymns. तो उषा और अदिति फीमेल गॉड का चर्चा भी आपको ऋग्वेद में देखने को मिलता है। क्लियर हुआ आपको Vedic period? इसके सेकंड अगली जो क्लास होगी उसमें लेटर Vedic period के बारे में हम चर्चा करेंगे, मतलब यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद से हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है वहां से चर्चा कर ली जाएगी। तो I think आपको इतनी सारी पिक्चर Vedic period में पता होगी कि देखिए सब कुछ बहुत अच्छा था, आप जो काम कर रहे हैं उस हिसाब से आपको कास्ट है, फीमेल की कंडीशन अच्छी है, पढ़ सकती हैं, विडो रीमैरिज है, इंटर कास्ट मैरिज है, देवता हैं, ऑर्नामेंट्स हैं, गोल्ड है, है ना, राजा भी बढ़िया है, सभा और समिति है, कुल है, ग्राम है, सब कुछ बढ़िया है, आपने देखा सब कुछ बड़ा अच्छा था। अब ये कंडीशन धीरे धीरे खराब होगी जो हम आगे देखेंगे। I hope आप लोगों को सारे पॉइंट समझ में आए होंगे जो आने वाले एग्जाम में आपकी मदद डेफिनेटली करने वाले हैं। तो क्वेश्चन ऑफ द डे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। Which of the correct ascending order of the political structure of Rigvedic India? Rigvedic India में किस तरीके से जो है वो political स्ट्रक्चर था? आपको चार ऑप्शंस दिख रहे हैं, जो भी सही होगा कमेंट में आप जरूर बताइएगा। थैंक यू सो मच। हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में जहां पर हम लेटर Vedic period के बारे में डिस्कस।